जितना ज्यादा हो सके इनको लगा लीजे स्पाइडर को सरदियों में बहुत ज़्यदा ग्रोथ करता है बाकी गर्मियों में लगने वाला नहीं है फिर आपको नर्षरी के चकल लगाना पड़ेगा फिर नहीं कहना बताया नहीं है तो फटा फट जल्दी से इसको जितना ज़्यादा हो सके लगाईए अक्सीजन प्लांट भरपूर अक्सीजन देता है तो चलो वीडियो सुरू करते हैं वीडियो में बने रहेगा वीडियो छोड के नहीं जाएगा ठीक है वीडियो पूरी देख लीजेगा पूरी चलिए कैसे अच्छे होंगे ठीक होंगे सुस्त होंगे बोले में जब गलती है जब आप करिगा पैठ चुका थने करकर प्रेंड आज मैं आप लोगों को यह कैसे प्लांट की बारे मिलाना चाहती हूं कि भारपूर आक्सीजन देता है अंदर बाहर बहुत अच्छे से ग्रो करता है और यही टाइम है सर्दियान के टाइम है कि हम उसे जितना ज्यादा हो सके लग लगा लें बाकि egg Everest कर लेते हैं और मैं दिखाती हुं कौन सा प्लांट है देखक त्षे मेरा एलोवेरा प्लावर देख रहा है और उधर वो रखाय है गुड़हाल है ना कितना खहुत ocurra लग रहा है तो चले मिला दें कांसा प्लांट है आज मैं बात करने वाली हूं इस्पाइडा ब्रांटी की जी हाँ स्पाइड प्लांट क्योंकि यह स्पाइडार ब्लांट भर पूर आकसी जन देता है और आप इसको अंदर बाहर कहीं भी रख सकते हैं बहुत अच्छी से ग्रो करता है और ये टाइम सर्दियों का ही टाइम इसके लिए फरफेक्ट है क्योंकि ये सबसे ज्यादा इसी टाइम ग्रो करता है सबसे ज्यादा और जैसे ही गर्मिया लगती है तो ये बहुत सूख भी जाता है बहुत सारे लोगों को सूख जाता है और ये एक से हजारों बन जाता है आप लोग इस बात का जरूर ध्यान रखे एक से हजार तयार हो जाता है अगर एक प्लांट आप नर्सरी से इसका ले आ गयागा पिर उस से आप कई सारे प्लांट टैयार कर सकते हैं मेरे जैसे जैसे मैंने इन को तयार किया हुआ सकते मेरे साबला हैं नियुक्त तो चोटे प्टिमें लगा हैं यह चोटे चोटे में असानी से चल भी पहला मेरा यही था लेकिन इतने सारे मैंने इसी से बनाए हुए है देख लीजे आप और गर्मियों में सबसे ज़्यादा इनको लगाती हूं सबसे ज़्यादा लगा के रखती हूं अगर्मियों में आधे मेरे सूख जाते हैं क्योंकि यहीं छत में रखे रहते हैं तो प्ला एक बात को आप लोगों को जरूर ध्या रखना है इसमें पानी कम चाहिए इसको पानी बहुत कम देना है और यह बहुत अच्छे से ग्रो करता है इसके यहां से देखिए यह जो यहां से इनके यह रूट्स निकलते हैं और यहां से फिर यहां से कट करके आप इनको लगा सकत बस आप लोगों को दिखाऊंगी लगा करके भी दिखाऊंगे आप लोगों को देख़कते हैं ये तो मेरा इसमें लगाया हुआ है देखिए ये मेरा गर्मियों में नहीं सूखा था ये इसी तरह ग्रो कर रहा था क्योंकि हम थोड़ा से इसको बड़ा पॉट दे दिना तो कुछ लिफ्स इसकी खराब हो जाएंगी तो कुछ मतलब फिर से ये निकल आती है और इसको मैंने इसमें से मेरे स्नैक लगा था तो मैंने कल निकाल के इसमें भी लगा दिया इसी को और यहां सारे मैंने यही लगा के रखा है छोटी से छोटी पॉट में असानी से ग्रो हो जाता है और सबसे ज़्यादा आक्सीजन देता है भरपूर आक्सीजन देने वाला प्लांट है तो आप लो जाएंगे फिर अगर पास में है नर्शरी तो कोई बात नहीं हमारी तरह 20-20 किलो मीटर दूर है तो वह दोसे का तेल लगेगा फिर बाद में लेकर के आएंगे 100-200 के पौधी मिलेंगे तो अगर अभी ही इसका टाइम है आप लोग अभी ही लगा सकते हैं तो अगर देख लीजे फ्रेंड इसमें भी मैंने लगा के रखा है मतलब प्लास्टिक बोतल हो कोई भी हो छोटी मटकी हो कोई कुल्हड हो ये फटे पुराने डिब्बे हो कुछ अभी हो आप ये ना देखिए कि खराब है फटा है पुराना है कुछ ना देखिए बस फटाक से इसको लगा दीजे क्योंकि अभी ही इसका टाइम है जहां टाइम निकल जाएगा फिर आप कुछ नहीं कर पाओगे हाथ दोते रह जाओगे इसलिए फ्रेंड देख सकते मैं यह मग्घ में यह मग है यह क्या करते हैं यह तूट गया था यहां से देखिए टूटा हुआ है और मग्घ में भी मैंने इसको लगा दिया देख लीजे अप यह मग्घ टूटा है मग्घ भी मैंने लगाया हुआ है और जब मैंने इनके छोटे-छोटे ही वेवी लगा है देख लिजे यतनी भी कटिंग मेरी लगी है सारी पलास्टिक बोतल में ही लगी है चोटी से छोटी पॉटल में असानी से ग्रो करता है तो आप लोग देञ ना करिए जरूर इसको लगाई है यह देख सकते हैं यह भी चोटा इंग ही है सबी चोटे चोटे बड़तनों में मैंने लगा के रखा है आपके पास मग तूटा है जग तूटा है प्लास्टिक बोतल है कोई कुलहड है कोई मटकी है हर चीज में आप इसको लगा लीजे क्योंकि टाइम इसका अभी ही है और भरपूर आक्सीजन का अनंद उठाईए दम सुध तो फ्रेंट देन ना करें और यह प्लांट आप लोग जरूर लगाए नर्सरी नहीं जाना पड़ेगा अभी ही लगा लीजे देखे कितना प्यारा क्यूट लग रहे है मेरी पहले तो यह मेरे प्लांटर कितने क्यूट लग रहे है और फिर इस में से जो लगा और भी दिखा दिघन रहें आप लोगो को आई यह चलते हैं तो देख लीजे एक मेरी मकळ यह मैंने इसमें लगा के रखा है बार इसके पहले ही लगाया था और देखे ग्रो हो गया है ये मटकी में मैंने लगाया है चोटी सी और ये एक इधर इसमें लगा के रखा है ये लगा हुआ है और आप लोगों दिखा दी हूँ एक ये लगा रखा है इस्वाइडर बहुत अच्छे से लगता है और चलता भी है तो फ्रेंट देन ना करिए जिस चीज में जो भी आपके पास है उसी में लगा दीजिए बहुत अच्छी से ग्रो करता है और बहुत खुबसूरा लगता है जहां भी यह रख जाता है स्वाइडर प्लांट महां हम चार चांद ल लगाया है इसमें भी लगाया ये देख सकते हैं यह चोटा वैчесमेंर लगाया है अभी आराप आपके सामने लगा करे दिखाऊंगी देखसा Watson मैं ने लिया है यह गंला और मैं अभी यहीं से एक निकालूंगी आप लोग देखते जाए मैं वीडियो में बने लियाक है गां क्या है इसके छोटी सी यहाँ पे इसके रूट की बघल से पतियाँ इनको आप लोगों को हटा देना है यह इससे फ्रह लोग अपलोग मैँ तरह नोग हटां देना है और यह कहते हैं जिसको व्वालिमन गफाते यह दू दिन में बहुत अच्छी सी ग्रो करने लगता है तो आप लोग देर ना स्वाइडर के प्लांट नहीं फिर नर्स्त्री के चक्कर लगाना पड़ेगा पैसे भी कर्च करने पड़ेंगे तो अभी जल्दी से टाइम है तो आप लोग इस टाइम का भरपूर अरंद उठा लिजे क्योंकि सर्दियों में बहुत ज्यादा ग्रोथ करता है और बहुत ज् विवाइडर के लिए दाक्वर अचैनल को सबस्क्राइब करें और थोड़ी वीडियो को पूरी वाचिया करें क्योंकि बहुत मेनात करनी पड़ती है वीडियो बनाने के लिए एक एक वीडियो बनाने में बहुत मेना लगते है तो आप लोग प्लीज रिक्वेस्ट है कि चैनल को आगे बढ़ाए क्योंकि बहुत ज्यादा परहसान है हम बहुत ज्यादा आप लोग सिक्क्या बताए तो आप लोग वीडियो को पूरी देख लिया करें और सपोर्ट करें ताकि चैनल ग्रो हो कितना सुन्दर है सिनकार कि तेरी लेओं नजर उतार कितना प्यारा है मैंने इस लाइन में स्वाइडर रखा है और अभी और एक लाइन बनाओंगी इधर साइड को स्वाइडर स्वाइडर रखोंगी बहुत खुबसुरा लगता है फ्रेंड जब यह जहां भी रख जाता है ना बहुत सुन्दर लगता है आप लोग इसको जरूर लगाईए यह छोटे में लगाईए बड़े पॉइट में लगाईए जितना भी हो सके आप लोग लगा लीजे तो बाई बाई लब यू माई गाडर लब यू माई फ्रेंड बाई